देखिए, जिन जिन लोगों को लग रहा था कि khesari lal yadav के उस बयान का जवाब Pawan singh नहीं देंगे या Pawan singh चुप्पी साध लेंगे, कुछ भी रिएक्ट नहीं करेंगे, उन सारे लोगों को गलत साबित करते हुए पावर स्टार Pawan singh ने khesari lal yadav के उन तमाम बातों का जवाब दे दिया है जो सारी बातें खेसारी ने लाइव आकर पवन और उनके समर्थकों के लिए कही थी। आपको बता दें कि Pawan singh का सावन के बीच में जब पूरा भक्ति माहौल है, सारे स्टार्स के लगातार आ, सावन के गाने आ रहे हैं, इस बीच Pawan singh ने एक कमर्शियल गाना आदि शक्ति फिल्म कंपनी से रिलीज किया जिस गाने का नाम है सड़िया। और ये गाना जो है वो आज से दो दिन पहले आदि शक्ति फिल्म कंपनी से आता है और दो दिन के अंदर गाना उनतीस लाख व्यूज बटोर लेता है, यानी लगभग गाना तीन मिलियन व्यूज के करीब है। अब इस गाने की बात हम इसलिए भी कर रहे हैं क्योंकि इसी गाने का इवेंट जो है वो लखनऊ में रखा गया था। आपको बता दें कि दो दिन पहले लखनऊ में इस गाने का इवेंट होता है। तमाम भोजपुरी के जो भी क्रिएटर्स होते हैं वो सारे लोग पहुंचते हैं। Pawan singh की टीम इंक्लूडिंग Pawan singh, इस गाने के जो भी मेकर्स हैं, डायरेक्टर, प्रोड्यूसर्स, सारे लोग उस इवेंट में आते हैं और उस इवेंट में इस गाने के बारे में बातचीत करते हुए Pawan singh बहुत सारी बातें बोल जाते हैं और वो सारी बातें कहीं ना कहीं Pawan singh इनडायरेक्टली khesari lal yadav के लिए बोलते हैं। यूं तो Pawan singh khesari lal yadav का टारगेट करके नाम नहीं लेते हैं उस प्रकार जिस प्रकार से khesari lal yadav ने अपने लाइफ में बाकायदा Pawan singh का नाम मेंशन किया था। Pawan singh ऐसे कोई जिक्र नहीं करते, वो बात ही बात में बोलते हैं कि आपके भाई को कंट्रोवर्सी करने की जरूरत नहीं है। Pawan singh गरजते हुए कहते हैं कि पवनवा ये सब नहीं करता है, Pawan singh ये सब नहीं करता है, आप सब मेरे ताकत है, आप सब मेरे भगवान हैं, आप सब मेरे जोश हैं, आप सब मेरे स्वाभिमान हैं। ये सारी बातें Pawan singh वहां मौजूद ऑडियंस को कह रहे थे, दर्शकों को संबोधित करते हुए अपने फैंस के लिए वो कह रहे थे कि हमको कंट्रोवर्सी करने की जरूरत नहीं है, मेरे लिए आप सब भगवान हैं, आप सब मेरे श्रोता हैं, आप सब दर्शक हैं, हम आपके दम पर हैं, आप मेरे घमंड हैं, इसलिए हम गा कर भी ट्रेंड में आ सकते हैं, हम अपने मेहनत से मेरा अपना स्टारडम बना सकते हैं, हमको ट्रेंड में आने के लिए, हमको नाम कमाने के लिए कंट्रोवर्सी करने की ज़रूरत नहीं है। Pawan singh बहुत खुलकर कहते हैं कि भैया भैया वाला काम हम नहीं करते हैं, यानी किसी के थ्रू, किसी के माध्यम से कुछ करके हम लाइमलाइट में नहीं आते, हम अपने काम से लाइमलाइट में आते हैं, अपने टैलेंट से हम जाने जाते हैं। और आ, Pawan singh बात ही बात में ये भी कहते हैं, कहीं ना कहीं वो ये कहना चाहते हैं कि मेरा स्टारडम ही है जो इस गाने की शूटिंग के लिए हमको मुंबई बुलाया जा रहा था, हम अपने फिल्म में बिजी थे, हम इस फिल्म के मेकर्स को कहे कि हम मुंबई नहीं जा पाएंगे और पूरी इस फिल्म के जितने मेकर्स थे पूरी टीम लखनऊ आई और तब जाकर इस गाने की शूटिंग हुई और इस गाना आज सबके बीच है। बात ही बात में Pawan singh ने यूट्यूबर्स को भी बहुत कुछ कहा। Pawan singh ने कहा कि जब भी हम शूटिंग के सेट पर गाड़ी से जाते हैं तो कई बार यूट्यूब खोलते हैं तो ऐसा थंबनेल दिखता है कि फलाने ने फलाने को रेल दिया। इस तरीके के यूट्यूबर्स को Pawan singh ने कहा कि ये सब नहीं करना चाहिए। अगर Pawan singh ने खुलकर कहा कि किसी के मन में कोई द्वेष है, कोई बातचीत है, तो आप सामने से आकर बातचीत करिए। और ये बात Pawan singh ने khesari lal yadav के लिए कहा। वो नाम नहीं लेते हैं लेकिन कहते हैं कि अगर दम है, सच में कोई दिक्कत है, कोई परेशानी है तो सामने से आइए, बात करिए, इनडायरेक्टली कुछ मत बोलिए। पवन ने कहा कि हम डायरेक्ट वाले आदमी हैं, हमको जो बोलना होता है मुंह पे बोलते हैं। इसके अलावा Pawan singh एक बात जो हमेशा बोलते हैं, हर मंच पर बोलते हैं कि मैं कम बोलता हूँ, नहीं बोलता हूँ, मैं कोशिश करता हूँ कि चीज़ों को इग्नोर करूँ, क्योंकि मैं भोजपुरी इंडस्ट्री को अपना परिवार मानता हूँ और इस इंडस्ट्री में काम करने वाले सभी लोग इस परिवार के सदस्य हैं। और जब परिवार में एकता रहेगी, हम ही लोगों में यूनिटी रहेगी, तभी हम लोग बाहर के लोगों से फाइट पकड़ पाएंगे। अगर हम लोग आपस में ही लड़ते झगड़ते रहेंगे तो हम लोग कमज़ोर हो जाएंगे और इसका फायदा बाहरी लोग भी उठाकर चले जाएंगे। Pawan singh ने कहा कि मैं बहुत सारी चीज़ों को इग्नोर करता हूँ, बोलना ज़रूरी नहीं समझता, चुप रहता हूँ, नज़रअंदाज करता हूँ, लेकिन चीज़ें जब हद से ज़्यादा होने लगती हैं, लोग ज़बरदस्ती मुंह में उंगली करते हैं, तब मैं बोलने पर मजबूर होता हूँ। मजाक मजाक में Pawan singh कहते हैं कि मैं तब बोलता हूँ जब मेरे पास माइक नहीं होता है। मतलब तमाम तरीके की बातें Pawan singh बोलते हैं और ये सब कुछ सुनकर Pawan singh के फैंस को खूब तसल्ली मिलती है, क्योंकि पवन के प्रशंसकों को इस बात का इंतजार था कि khesari lal yadav ने लाइव आकर जो बोलना था वो तो बोल दिया, लेकिन पावर स्टार क्यों चुप हैं, उनका कोई रिएक्शन सामने क्यों नहीं आ रहा है, उनकी टीम से कोई कुछ क्यों नहीं बोल रहा है। तो Pawan singh ने अपनी चुप्पी फाइनली तोड़ दी है। दो दिन पहले वो लखनऊ वाले इवेंट में खूब गरजते हैं, जमकर बरसते हैं, खेसारी और उनकी टीम के लोगों को सुनाते भी हैं, लेकिन इनडायरेक्टली सुनाते हैं, वो किसी का नाम मेंशन नहीं करते। वो कहते भी हैं कि जिसको जो करना है करे, जिसको जैसे खुश रहना है खुश रहे, मुझे उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। बाकी आप Pawan singh और खेसारी के लिए क्या कहेंगे, अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। फिलहाल वीडियो को समाप्त करते हैं, मिलते हैं नए वीडियो में। धन्यवाद।